दोस्तों स्वागत है एक बार फिर से आपका हमारे YouTube channel में। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे जल शक्ति मंत्रालय भर्ती के बारे में। जी हाँ दोस्तों, जल शक्ति डिपार्टमेंट की तरफ से आपकी ऑफिशियल वैकेंसी रिलीज हो चुकी है। वैकेंसी आपकी ऑल इंडिया लेवल की रहने वाली है। दस हज़ार पाँच सौ बावन पद आपके रहने वाले हैं। वैकेंसी आपकी ग्रुप सी और ग्रुप डी के पदों पर निकाली गई है। वैकेंसी के बारे में आपको बता दूं कि टोटल नंबर ऑफ पोस्ट कितनी रहने वाली है, कौन से डिपार्टमेंट में आपकी जो वैकेंसी है, कौन कौन सी पोस्टों पर निकली है, पूरा डिटेल में बात कर लेते हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे एलडीसी की पोस्ट की। पे स्केल आपका यहाँ पे 1900 ग्रेड पे का रहने वाला है। ग्रुप सी की वैकेंसी रहेगी। टोटल नंबर ऑफ पोस्टों की अगर हम बात करें तो चौबीस सौ बारह पोस्टें आपकी रहने वाली है। कैटेगरी वाइज पोस्ट भी आप यहाँ पे चेक कर सकते हैं। इसके बाद में हम बात करेंगे फिटर ग्रेड सेकंड की। आपको बता दूं 1900 ग्रेड पे की ग्रुप सी की वैकेंसी रहने वाली है। टोटल नंबर ऑफ पोस्ट आपकी 1835 रहेगी। जूनियर सुपरवाइजर के लिए भी आपके यहाँ पे सेम ग्रेड पे रहेगा, सेम आपका यहाँ पे ग्रुप सी की वैकेंसी रहने वाली है। सोलह सौ छियासी आपके यहाँ पे पोस्टें रहेगी। आगे हम बात करेंगे ग्रुप डी के पदों के लिए। तो स्वीपर की पोस्ट आपकी निकाली गई है, उन्नीस सौ उनतीस पदों पे आपकी वैकेंसी निकल चुकी है। पियोन की पोस्ट आपके यहाँ पे छब्बीस सौ नब्बे पद आपके रहने वाले, ग्रुप डी के पदों पे आपकी वैकेंसी निकल चुकी है। ऑल इंडिया लेवल की आपकी भर्ती रहेगी। आगे हम देख लेते हैं आपका यहाँ पे मेथड ऑफ रिक्रूटमेंट। आपका एलडीसी की पोस्ट के लिए रिटन एग्जाम कंडक्ट करवाया जाएगा। साठ क्वेश्चंस एक घंटे के टाइम आपको दिया जाएगा, जिसमें जनरल नॉलेज और क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड के क्वेश्चंस आपसे पूछे जाएंगे। कंप्यूटर स्किल टेस्ट भी आपका कंडक्ट करवाया जाएगा। दोस्तों फिटर ग्रेड सेकंड की अगर हम बात करें और जूनियर सुपरवाइजर की पोस्ट के लिए तो आपका जनरल नॉलेज का टेस्ट लिया जाएगा आधे घंटे का। जॉब सूटेबिलिटी प्रैक्टिकल टेस्ट भी आपका कंडक्ट करवाया जाएगा। स्वीपर और पियोन की पोस्ट के लिए कोई भी एग्जाम कंडक्ट नहीं होगा, डायरेक्ट भर्ती आपकी रहने वाली है। आगे दोस्तों फीस स्ट्रक्चर हम देख लेते हैं। जनरल एंड ओबीसी कैंडिडेट्स के लिए ढाई सौ रुपये आपकी फीस रहेगी। वहीं एस सी एस टी और एक्स सर्विसमैन के लिए मात्र सौ रुपये आपकी फीस रहने वाली है। इसके अलावा एज लिमिट का क्राइटेरिया आपका मिनिमम अठारह साल का रहने वाला है और मैक्सिमम अड़तीस साल तक के कैंडिडेट आवेदन कर सकते हैं ओपन कोटा के लिए। इसके अलावा अपर एज रिलैक्सेशन भी आपका एप्लीकेबल होने वाला है, तो जो भी इंटरेस्टेड कैंडिडेट है आवेदन कर लीजिएगा। एजुकेशन क्वालिफिकेशन की अगर हम बात करें तो आठवीं पास स्वीपर और पियोन की पोस्ट के लिए, दसवीं पास फिटर ग्रेड सेकंड की पोस्ट के लिए होना ज़रूरी है। ट्वेल्थ पास वाले कैंडिडेट एलडीसी के लिए आवेदन कर सकते हैं। साथ में कंप्यूटर नॉलेज का सर्टिफिकेट भी होना ज़रूरी है। सुपरवाइजर की पोस्ट के लिए डिप्लोमा होना ज़रूरी है किसी भी स्ट्रीम के अंदर। आगे हम बात करेंगे सिलेक्शन प्रोसेस की। आपको बता दूं कि जो भी इंटरेस्टेड कैंडिडेट फॉर्म भरेंगे, अगर आप यहाँ पे एग्जाम में अच्छा स्कोर गेन करोगे तो उसी के अकॉर्डिंग ही आपकी मेरिट लिस्ट निकाली जाएगी। आपका जो भी स्कोर गेन होगा उसी के अकॉर्डिंग आपकी मेरिट लिस्ट निकाली जाएगी। और साथ ही साथ आपको बता दूं कि जो स्वीपर और पियोन की पोस्ट है डायरेक्ट भर्ती रहने वाली, कोई भी एग्जाम कंडक्ट नहीं करवाया जाएगा। इसके अलावा टेंटेटिव टाइम टेबल की अगर हम बात करें तो स्टार्टिंग डेट आपकी ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन की चौबीस अप्रैल दो हज़ार तेईस रहने वाली है। लास्ट डेट आपका एक महीने का टाइम मिलेगा। रिटन एग्जाम के टेस्ट की डेट, कंप्यूटर स्किल टेस्ट की डेट, डेट ऑफ इंट्रक्शन की डेट आपको बाद में नोटिफाई कर दी जाएगी। काफ़ी अच्छी वैकेंसी है, ऑल इंडिया लेवल की आपका एग्जाम रहने वाला है, आवेदन जरूर कीजिएगा। अब मिलेंगे यहाँ पे नेक्स्ट वीडियो में एक नई अपडेट के साथ में, तब तक के लिए धन्यवाद दोस्तों।